सबी का हार्दिक स्वागत है अपने यूटूब चैनल के उपर यह जो गोमुत्र है गाय का इलगबग दो से तीन मैने तक पुराना गोमुत्र है जिसको गहरा काला रंग प्राप्त हुआ है और उसकी स्मेल भी ज्यादा होती है इसको हम जो जारी है उस जारी में डालेंगे और एक लिटर हमने डाला है लगबग चार पाश लिटर की जारी है उसमें जो बाकी है वो हम पानी लेंगे और अच्छी तरह घोल बना कर इसको हम जो सब्जी आए जैसे की टमाटर हुआ मिर्ची हुआ बेंगन हुआ उसके साथ साथ मेथी हुआ और पालक इनके उपर हम इसका छिटकाव करेंगे क्योंकि जो इन्वार्मेंट के चल दो खुले में सब्जी आ लेना बहुत मुश्किल काम हो गया है यह देखिए अभी इसको हम उसके पत्तों पे छिटकाव करेंगे अच्छी तरह छिटकाव होना चाहिए उसके साथ साथ जो पानी के साथ उसके जड़ तक भी पोश्टना चाहिए ताकि जो कीट या उसके उफर अटेक करने वाले जो यह है वो वाला सके और उसके साथ साथ फसल की तेजी से तता सब्जियों की ग्रोथ हमें मिल सके और एक अच्छा और्गैनिक फुड हमें मिल सके यह हम मैने में दो बार करेंगे 15-15 दिन अंतराल से इसका चिड़काव नित्ति रूप से करते जाएंगे और उसके बाद में अभी 4-5 दिन के बाद हम इस चिड़काव करने का परिणाम देखेंगे यह देखे है हल्दी हल्दी की ओपर भी हल्का सा चिड़काव इसका हम करेंगे ताकि उसमें भी फाइदा हमें मिल सके और जो कीट से छुटकरा हमारी पसल तता सब्जियों को मिल सके थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो थैंक यू सो मच